Xuanzang दुनिया के विशिष्ट महापुरुषों में से एक थे। तो अंदर आने के बाद व्यू इतना मस्त है, आपको एक्सप्लेन नहीं कर सकता। बिल्कुल चाइना वाला, जापान वाला फीलिंग मुझे भी आ रहा है। Welcome दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chandan BiharWala पे। आशा करता हूँ आप लोग भी बिल्कुल बड़े होंगे, मैं भी बिल्कुल बड़े हूँ। तो आपको पीछे दिखाई दे रहा होगा और इस टाइप का जो आपको कलाकारी है और इस टाइप का आपको जो दिखने को मिलता है डायरेक्ट चाइना में मिलता है। बट ये चाइना में मैं तो अभी नहीं आया हूँ, ये है हमारे bihar के नवादा सॉरी nalanda डिस्ट्रिक्ट में और या bihar शरीफ से लगभग दस किलोमीटर या पाँच किलोमीटर के आसपास ये पड़ जाता है। तो यहाँ पे चलिए अंदर एंट्री लेते हैं। और ये जो बनाया गया है चीन के जो एक यात्री थे व्हेन सांग के हाथ में, तो चलिए उनके बारे में अंदर जाके कुछ बताते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, मेरे हाथ में टिकट। यहाँ पे यदि आप आते हैं तो आपको दस रुपये का टिकट लगने वाला है, ज़्यादा नहीं दस रुपये का लगेगा। तो चलिए अब सीधा यहाँ से हम लोग एंट्री करते हैं। भाई लोग अभी आप देख सकते हैं मैं फाइनली जो व्हेन सांग जो मेमोरियल हॉल है मैं उसके अंदर अभी आ गया हूँ। आपको काफ़ी यहाँ पे सुंदर जो देखने को ये जो इस टाइप का मतलब चाइनीज टाइप का बिल्डिंग आपको देखने को मिल रहा है। इस तरफ का मतलब जो मंदिर हो चाहे उनके याद में जो बनाया गया है, तो व्हेन सांग के याद में ये बनाया गया है। और वो एक प्रसिद्ध चीनी लेख यात्री थे, मतलब सातवीं शताब्दी के करीब भारत में आए थे और यहाँ nalanda विश्वविद्यालय में वहाँ पे वो आए थे। उसी के बाद nalanda विश्वविद्यालय काफ़ी प्रसिद्ध हुआ और उन्होंने मतलब मध्यकालीन भारत के बारे में बहुत कुछ एक्सप्लेन किया था। तो उसी के बाद उसी उन्हीं के याद में मेमोरियल हॉल बनाया गया है। तो चलिए अब हम लोग अंदर सीधा चलते हैं, आप लोग को दिखाते हैं क्या कुछ खास इसके अंदर है। तो आप लोग देख सकते हैं भाई, जैसे जैसे मैं यहाँ पे आगे बढ़ रहा हूँ आप देख सकते हैं जिनके ये याद में बनाया गया है तो उन्हीं का यहाँ पे मूर्ति एक तरह से बनाया गया है और उनके बारे में डिटेल से यहाँ पे बताया गया। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं Xuanzang दुनिया के विशिष्ट महापुरुषों में से एक थे और जिनका महान उद्देश्य मानव जाति का कल्याण और मानव सभ्यता के उदात्त मूल्यों की व्याख्या करना था। तो उन्हीं के बारे में जो उनका प्रमुख मतलब उनका सोच समझ था, मतलब उनके बारे में जो उनकी मुख्य बातें विचारधारा जो था उनके बारे में यहाँ पे लिखा गया है और उनका एक यहाँ पे मूर्ति भव्य सा मूर्ति यहाँ पे बनाया गया है। तो यही कुछ था यहाँ का नज़ारा। चलिए अब धीरे धीरे हम लोग अब मिस मेमोरियल हॉल के अंदर चलते हैं और आपको दिखाते हैं क्या अंदर इनके बारे में क्या कुछ अंदर कलाएँ हैं, शिल्प कृतियाँ हैं, क्या क्या है, सब कुछ आपको यहाँ पे दिखाते हैं। तो गाइज आप जैसे जैसे यहाँ पे आते हैं तो जैसे आप यहाँ पे मतलब मेमोरियल हॉल के पास में पहुँचेंगे उसके फ्रंट साइड में आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी कि, कि व्हेन सांग के बारे में आखिरकार वो कैसे व्यक्ति थे और उनके बारे में सब कुछ यहाँ पे डिटेल से एनालिसिस किया गया है, यहाँ पे लिखा गया है। और ये चीनी सरकार द्वारा लगभग उन्नीस सौ सत्तावन में मतलब यहाँ पे उसको पुरस्कृति दी गई, वहाँ पे इसको पास किया गया। उसके बाद उन्नीस सौ साठ के बाद यहाँ पे काम स्टार्ट हुआ। वीडियो पॉज करके आप देख लेना कि इसके बारे में मतलब क्या क्या इनके बारे में विशेषता था और सब कुछ। तो तो भाई लोग आप देख सकते हो मैं बिल्कुल इसके पास आ गया हूँ। पास जब आया हूँ तो इतना मतलब खूबसूरत तरह से इसको डिज़ाइन किया गया है। मैं पहले से मतलब टीवी में और फ़ोन में देखा करता था इस टाइप का मतलब जो डिज़ाइन रहता था वो ज़्यादातर चाइना और जापान में आपको देखने को मिलता है। बट इंडिया में यहाँ पे बिहार के nalanda डिस्ट्रिक्ट में ये आपको देखने को मिल जाएगा Xuanzang Memorial Hall में। तो चलिए आप लोग को यहाँ पे बाहर से मैंने सब कुछ दिखा दिया, अब सीधा इसके अंदर चलते हैं और दिखाते हैं कि क्या कुछ खास है अंदर। तो अभी आप लोग स्क्रीन पे देख रहे होंगे जो मेरे पास में बैठे हुए ही यहाँ का देखभाल करते हैं। तो सबसे पहले आप अपना नाम बताइएगा सर।
मेरा कृष्णा कुमार।
तो इनका नाम कृष्णा कुमार है। कब से आप यहाँ पे हैं?
हम उन्नीस सौ चौरानवे से हैं।
अच्छा अच्छा, तो जैसा अच्छा दो दो हज़ार चार से।
चौरानवे। दो हज़ार चार से हैं। दो हज़ार चार।
तो जैसा कि आप लोग यहाँ पे ये देख सकते हैं, बता रहे हैं कि 2004 से यहाँ का देखभाल मतलब इन्हीं की जिम्मेवारी है। तो आपको मतलब क्या यहाँ पे आप ही अकेले हैं और कोई भी देखभाल है?
नहीं, मेरे साथ छब्बीस लेबर है।
अच्छा छब्बीस।
हम लोग डेली बेसिस हैं।
अच्छा अच्छा, तो मतलब आप लोग का क्या काम है यहाँ का?
हम लोग कोई है माली में है, कोई ऑफिस में है, कोई सफाई कर्मी है।
अच्छा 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 अच्छा। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख रहे होंगे, ये बता दिए कि यहाँ पे मतलब सबका अलग अलग यहाँ पे ड्यूटी दिया गया है। तो ये कितने बजे से ये ओपन होता है, कब बंद होता है?
ये पाँच आठ बजे से पाँच बजे।
अच्छा, तो यदि आप यहाँ पे आना चाहते हैं तो सुबह पाँच बजे से ही ओपन हो जाता है?
नहीं, हाँ नहीं, आठ बजे सुबह से शाम में पाँच बजे।
सुबह आठ बजे से। अच्छा अच्छा, तो सुबह आठ बजे से शाम पाँच बजे तक ये ओपन रहता है और यहाँ पे आप लोग आ सकते हैं। ज़्यादा पैसा नहीं, सिर्फ दस रुपये आपका पर आदमी का यहाँ पे लगता है। तो आप यहाँ पे आ सकते हैं। तो जैसा कि भैया ने हम लोग को यहाँ पे के बारे में बताया, और इसको मतलब चाइना कंपनी के द्वारा डेकोरेट बनाया गया ना, तो ये मतलब चाइनीज टेक्नोलॉजी के द्वारा इसको कंस्ट्रक्शन मतलब ये किया गया है।
जी हाँ जी।
और 1960 को इसको मतलब अनुमति मिला था, उस चौरासी तक शायद ये बनकर पूरा रेडी हुआ। तो चलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस सब बताने के लिए। फिलहाल अब हम आगे चलते हैं। चाइना वाला जापान वाला फीलिंग मुझे भी आ रहा है bihar में ही रह के, क्योंकि इस टाइप का आपको जो देखने को मिलता है ज़्यादातर चाइना और जापान में ही आपको देखने को मिलेगा इस टाइप का बिल्डिंग। और आप लोग क्या कर रहे हैं भैया? अभी भी काम चल रहा है। ये लोग जो भैया लोग हैं अभी मतलब यहाँ अंकल जी भैया हैं जो मतलब यहाँ पे मतलब अंदर एसी, ताकि और जो लोग आए तो उसको और अच्छा फैसिलिटीज दिया जाए और इसे और प्रमोट किया जाए ताकि यहाँ पे और भी लोग घूमने आए। कब से आप लोग यहाँ पे काम कर रहे हैं? अच्छा चार दिन से, मतलब यही इसी एसी के थ्रू काम हो अंदर था। तो आप लोग देख सकते हैं, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा ये एक एसी है और इसी से अंदर का मतलब आपको ठंडा पर मतलब यहाँ पे आएंगे तो थोड़ा एसी वाला आपको मतलब फैसिलिटी यहाँ पे मिल जाएगा। तो भाई लोग आप देख सकते हैं सब कुछ मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया बाहर का। अब सीधा अब हम लोग अंदर एंट्री लेते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे मतलब लकड़ी का यहाँ पे गेट बनाया गया, आप लोग को दिख रहा होगा ये लकड़ी का है। तो अंदर आने के बाद व्यू इतना मस्त है, आपको एक्सप्लेन नहीं कर सकता, ये बयान नहीं किया जा सकता कैमरा पे। यदि आप यहाँ पे आएंगे तभी ये आपको फीलिंग होगा कि ये जगह कैसा है। बिल्कुल भाई, आ, मतलब bihar में रह के आपको चाइना और जापान वाला फीलिंग लेना है तो आप हमारे bihar के nalanda डिस्ट्रिक्ट में आ सकते और काफ़ी अच्छे तरीके से इसको मतलब बनाया गया है, डेकोरेट किया गया है, डिजाइन किया गया है, जो भी आप बोल सकते हो। और काफ़ी कुछ कलाकृतियाँ आपको देखने को मिल जाता है, किस तरह मतलब अपने शिष्य को ज्ञान देते थे, ये सब यहाँ पे दिखाया गया है चारों तरफ। आप लोग को आपके स्क्रीन, मोबाइल स्क्रीन पे जिस पे देख रहे हैं उस पे दिख रहा होगा। से जुड़ा हुआ जो हिस्ट्री है आप लोग को यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, मतलब क्या कुछ हुआ था पहले, कैसे वो आए थे, ये सब कुछ आपको यदि आप यहाँ पे आते तो आपको देखने को मिलेगा। वो आए थे, क्या उन्होंने यहाँ पे आके किया था, सब कुछ यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया है। और पूरा हिस्ट्री मतलब यदि आप, आप यहाँ पे आते हैं तो आपको समझ में आ जाएगा कि आखिरकार किस कारण ये बना है। हालांकि मैंने आपको शॉर्ट में बता दिया कि वो एक लेखककार थे और उन्होंने बारह साल की उम्र में ही बहुत कुछ मतलब करना वहाँ पे शुरू कर दिया था। और वो शायद सातवीं शताब्दी में यहाँ पे आए थे nalanda विश्वविद्यालय। उसके बाद nalanda विश्वविद्यालय बहुत कुछ फेमस भी हुआ और उन्होंने मध्यकालीन भारत के बारे में बहुत कुछ विश्लेषण भी किया था। लेखक बहुत कुछ लिखे थे, मानवता को कैसे आगे बढ़ाना है, ये सब के बारे में इनका काफ़ी कुछ आगे का मतलब सोचना था। इनका मा, मानवता कैसे मतलब संपन्न हो, ये सब ये इन्होंने बहुत कुछ मानवता के लिए उस टाइम किए थे। तो देख सकते हैं उनके ही याद में यहाँ पे आपको एक उनका मूर्ति देखने को मिल जाता है जो कि काफ़ी प्यारा लग रहा है। और यहाँ पे छोटे वोटे बुद्ध भगवान का भी कुछ कलाकृतियाँ आपको देखने को मिलता है। और साइड में आपको देख सकते हैं कूलर का आपको फैसिलिटी फिलहाल अवेलेबल था, बट अभी शायद यहाँ पे एसी उसी का काम चल रहा है और वायरिंग तायरिंग का, तो आप इसीलिए अभी ये रुका हुआ है। तो भाई लोग आप जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो, काफ़ी यहाँ पे मतलब पीसफुल पैलेस ही है, काफ़ी यहाँ पे शांति फील होता है आके। और आप भी आओगे तो आपको यहाँ पे बैठने का मन करेगा, लेकिन ये एक अकवर्ड भद्दा बिहेव नहीं करना चाहिए, बट मैं थोड़ा सा यहाँ पे बैठ गया हूँ तो <laughs> आप ऐसा ट्राई मत, बिल्कुल भी मत करना। हम लोग बहुत कवर किए हैं तो इसलिए थोड़ा सा थक गया तो यहाँ पे बैठ गया हूँ। फिलहाल आप लोग देख सकते हो सामने यही थे vensaang का यहाँ पे मूर्ति है vensaang का। और आशा करता हूँ आपको ये ब्लॉग पसंद आया होगा, जो कुछ भी था मैंने एक्सप्लेन कर दिया, आशा करता हूँ ये आपको अच्छा लगा होगा। और आप भी यहाँ पे आ सकते हो, ज़्यादा दूर नहीं है, bihar शरीफ से लगभग पाँच से सात किलोमीटर के दूरी पे ही है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक सभी को जय हिंद, वंदे मातरम। चैनल पे भाई जो नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। Good bye, take care. ऐसे ही भाई को प्यार सपोर्ट करते रहो। Chandan BiharWala भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो।